अस्सलाम वालेकुम and welcome to Spice Up. आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रीमी और tasty restaurant style beef boneless handi, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ with tips and tricks. So video को फुल वॉच कीजिए, चैनल को subscribe करना ना भूलिए, इसे शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। यहाँ पे मैंने Beef Boneless लिया है वन के जी के करीब और इसे इस साइज़ में मैंने कट कर लिया है। प्रेशर कुकर में हम ऐड करेंगे मीट। आप चाहें तो इसे विदाउट प्रेशर कुकर भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन लार्ज साइज़ का अनियन, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। अगर आपके पास स्मॉल अनियन है तो उसे टू ऐड कीजिए। इस तरीके से अनियन डालने से आपको इसका अलहदा से पेस्ट बनाना नहीं पड़ेगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून सॉल्ट और वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी fresh ginger and garlic paste. अब इसमें वन कप पानी डाल के हम इसको अच्छे तरीके से प्रेशर कर लेंगे और मीट को अच्छे से गला लेंगे। मैं इसे ट्वेंटी मिनट्स का टाइम दूंगी। अब अपने मीट के हिसाब से प्रेशर को टाइम दीजिए। आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स हम प्रेशर रिलीज़ करेंगे और मीट को चेक करेंगे। आप देख सकते हैं मीट बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट गल चुका है। इसको इस तरीके से सॉफ्ट होना चाहिए। इस स्टेज पे आप गोश्त को गला के रख सकते हैं और जब गेस्ट आने का टाइम हो तो बाकी प्रोसेस उसके बाद कर सकते हैं। अब मीट को मैंने एक हांडी में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड करूँगी टोमेटो प्यूरे। सिंपली दो टमाटरों को ब्लेंडर में डालिए और उन्हें अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लीजिए। हाफ टी स्पून मैं इसमें डालूँगी again ginger and garlic paste. One cup इसमें मैं ऐड करूँगी योगर्ट का। योगर्ट डाल के हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon red chilli powder, half teaspoon इसमें ऐड करेंगे ब्लैक पेपर, वन टीस्पून इसमें ऐड करेंगे सूखा धनिया पाउडर, वन टीस्पून इसमें जाएगा ज़ीरा पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून इसमें ऐड करेंगे turmeric powder, half teaspoon salt जाएगा या according to your taste. Salt ध्यान से डालें क्योंकि हमने इसमें पहले भी सॉल्ट ऐड किया था। स्पाइसेस डाल के हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और कवर करके इसको थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। जब ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाए तो हम इसमें वन टीस्पून मेथी ऐड करेंगे। इसे इस तरीके से हाथ से अच्छे तरीके से मसल के फिर हम इसमें ऐड करेंगे।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी थ्री टेबल स्पून बटर और साथ ही मैं इसके ऐड करूँगी थोड़ा सा ऑयल। बटर डाल के हम इसको अच्छे तरीके से कुक करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा और इसमें बहुत अच्छी शाइनिंग आएगी। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे हम अच्छे तरीके से कुक करेंगे ताकि ग्रेवी हमारी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो चुका है और इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है। अब इसमें ऐड करेंगे 100 ml क्रीम। क्रीम डालते हुए आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें या उसे ऑफ़ कर दें और क्रीम डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स करें। अब फ्लेम को मीडियम पे कीजिए और इसे पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे तरीके से कुक कर लीजिए। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी है। Beef Boneless Handi रेडी हो चुकी है, इसे सर्व करते हैं। बहुत ही टेस्टी और creamy restaurant style beef boneless handi तैयार हो चुकी है। इसे गर्म नान के साथ सर्व कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ। So stay with me and stay connected.